नमस्कार दोस्तों, तो गाइस यार जिन भी छात्रों का फॉर्म वेरीफाइड हो चुका है उन छात्रों की छात्रवृत्ति किस दिन आएगी, ये सवाल जो है मैक्सिमम छात्रों का है। और आप लोगों का रिक्वेस्ट आ रहा है कि सर इस टॉपिक पे प्लीज़ वीडियो बनाइए। कई दिन से रिक्वेस्ट आ रहा था, अलग अलग टॉपिक को मैं पर डे कवर कर रहा हूँ, लेकिन फिर भी कई सवाल हैं आप लोगों के, कई रिक्वेस्ट आते हैं इस टॉपिक पे उस टॉपिक पे, तब पर भी मैं मैक्सिमम कोशिश करता हूँ एक वीडियो में चार से पाँच टॉपिक्स को कवर करूँ। इसके अलावा आपको बता दूँ कि फ्रेश रिन्यूअल के इन छात्रों की छात्रवृत्ति अब नहीं आएगी, तो मैं क्यों ऐसा कह रहा हूँ और इसके पीछे क्या रीज़न है, इन्हीं सारी चीज़ों के बारे में इस वीडियो के अंदर बात करने वाला हूँ। तो वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर नए हैं तो बिना देरी किए हुए चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को तो सभी लोग भाई हिट कर देना, समझ गए। तो चलिएगा इस वीडियो को हैं कि कई सारे स्टूडेंट्स का कहना था, देखिए इनका इन्होंने इंस्टाग्राम पे भेजा कि पहले इनका जो scholarship का स्टेटस था वो पेंडिंग दिखा रहा था, मगर अब देखोगे तो यहाँ पे इनका कहना है सर हमारा जो scholarship का स्टेटस है वो वेरीफाइड हो गया है, थैंक यू सो मच.
देख सकते
तो भाई आप लोगों का जो भी, अगर इस चैनल पर आप लोग रेगुलर जुड़े रहोगे, बस बस जुड़े रहना है, जो वीडियो अपलोड करूँ सिर्फ उन वीडियोज़ को देखना है, जो कार्य मैं आपसे कहूँ वो करना है बस। छात्रवृत्ति ही नहीं, फ्री टैबलेट स्मार्टफोन भी पाओगे, समझ गए। क्योंकि गुड न्यूज़ ये है कि फ्री टैबलेट स्मार्टफोन के रिगार्डिंग भी जो कार्य है वो काफ़ी तेज़ी के साथ शुरू किया गया। मार्च में आप लोगों को इस चीज़ का लाभ मिल जाएगा। गाइस आप लोग डेट देख लो पहले, 6 मार्च 2022 के वेरीफाइड है, समझ रहे हो, हाल में ही वेरीफाइड हुआ है, तो आप लोग इसको चेकआउट कर सकते हो। बाकी का 5 मार्च के दिन भी कुछ लोगों का वेरीफाइड हुआ है तो उन्होंने स्क्रीनशॉट हमारे साथ साझा किया। भाई आज स्टेटस चेक करने पे 5/3 यानी कि कल का दिखा रहा है, ऐसा क्यों? इनका कहना है कि सर इस टॉपिक को वीडियो में कवर कीजिए कि इनका जो scholarship का स्टेटस है वो पेंडिंग है। इन्होंने 7 तारीख यानी कि आज की डेट में चेक किया, मगर scholarship का जो स्टेटस है वो 5 तारीख का दिखा रहा है, 5 मार्च का। तो इनका कहना है ऐसा क्यों हो रहा है, तो इसके पीछे परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। मे भी कल आप चेक करो तो scholarship का स्टेटस जो है वो टाइम से अपडेट हो चुका हो, तो ऐसे में बिल्कुल परेशान नहीं होना है। कई सारे स्टूडेंट्स का 4 मार्च को वेरीफाइड हुआ, उन्होंने हाल में ही अपना चेक किया और इंस्टाग्राम पे तुरंत मेरे साथ इन्फॉर्मेशन साझा किया कि सर हमारा भी फॉर्म जो है वो वेरीफाइड हो चुका है। सवाल तो भाई ठीक है, फॉर्म वेरीफाइड हो गया, जिसके लिए आप वीडियो को देख रहे हैं कि scholarship का पैसा कब आएगा। देखिए अभी तक क्या था कि 10 मार्च जो था वो आखिरी तिथि था फॉर्म वेरीफाई होने को लेकर, मगर अब ये डेट बढ़ा के 20 मार्च कर दिया गया है, समझ गए। लेकिन अभी मैं आपको एक चीज़ क्लियर कर दूँ कि scholarship का पैसा जो है वो 12 मार्च से भेजा जाएगा। इसके पहले जिनका दिसंबर में वेरीफाइड हुआ, नवंबर में आ, या फिर कह सकते हो नवंबर में किसी का नहीं, दिसंबर में हुआ, जनवरी में हुआ, फरवरी में हुआ, उन लोगों का scholarship भी भेजा जाएगा और वेरिफिकेशन का कार्य भी होता रहेगा। अब जो आपकी scholarship 30 मार्च तक आनी थी, अब वो scholarship 10 अप्रैल या फिर 15 अप्रैल तक के लिए बढ़ के डेट बढ़ रही है। उम्मीद है कि भाई पूरा अप्रैल आपकी लोगों की scholarship आएगी, समझ गए। तो ये इस वक्त की रिसेंट अपडेट है, सोचा क्यों ना वीडियो के माध्यम से आपको बता दूं। एक और स्टूडेंट का मैसेज आया है कि भैया मैं डी डब्ल्यू ऑफिस गया था, उन्होंने कहा है कि वेट करो, डेट नहीं आया है, लेकिन मेरे सारे फ्रेंड्स का वेरीफाई हो गया है। इनका कहना है कि भाई हर कोई मिल के मूर्ख बना रहा है, प्लीज़ रिप्लाई करो, मैं क्या करूं। देखिए, वेरिफिकेशन की डेट बढ़ी है तो परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, पहला बात ख़त्म। तो जिन छात्रों का फॉर्म वेरीफाई नहीं हुआ, डॉक्यूमेंट्स उन्होंने सबमिट किया है, उन छात्रों को परेशान नहीं होना है। लेकिन जिन छात्रों का फॉर्म वेरीफाइड नहीं हुआ है और डॉक्यूमेंट भी उन्होंने सबमिट नहीं किया है, ऐसे छात्रों से मेरा अनुरोध है कि प्लीज़ आप लोग अपना जो भी डॉक्यूमेंट्स है उस चीज़ को सबमिट कर दीजिए। समझ गए? चलिए, और भी स्टूडेंट्स का है कि सर हमारा भी वेरीफाइड हो गया है डिस्ट्रिक्ट scholarship कमेटी से। परेशान बिल्कुल नहीं होना है, scholarship का पैसा जल्द ही आप लोगों के खाते में भेजा जाएगा। मगर कई स्टूडेंट ऐसे भी हैं जिनका फॉर्म रिजेक्ट होना शुरू हुआ है। प्रूफ के तौर पे आप लोग स्क्रीन पे सारा कुछ जो है उसको देख सकते हो। यहाँ पे देखेंगे इस छात्र का एनबीए के कारण जो फॉर्म है वो रिजेक्ट हुआ। कई सारे स्टूडेंट्स का डॉक्यूमेंट न मिलने के कारण जो फॉर्म है वो रिजेक्ट हो रहा है। तो ऐसे में मैं आप लोगों से यही कहूँगा कि जल्दी से जल्दी डॉक्यूमेंट्स जमा कर दो और फॉर्म को वेरीफाई करवा लो, क्योंकि फॉर्म वेरिफिकेशन का कार्य भी काफ़ी तेज़ी के साथ रिजेक्ट किया जा रहा है। तो उम्मीद है कि भाई जिन भी छात्रों का रिजेक्ट हो रहा है, फिर आपका वेरीफाइड है या फिर पेंडिंग है, आप लोग कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा। समझ गए? बिल्कुल आप लोगों को टेंशन फ्री रहना है। तो गाइस यार, आप लोगों को अपना scholarship का स्टेटस हो या फिर पैसा हुआ या फिर पीएफएमएस से रिलेटेड कोई भी अपडेट जानने के लिए सिंपली क्रोम पे या फिर गूगल पे बेस्ट रोज़गार जो है वो सर्च कर देना है। सर्च करके आ जाओगे, पहला वाला इंटरफेस खुलेगा, होम पेज पे विजिट कर लेना है, डायरेक्टली चले आना है। यहाँ पर आपको कई सारे लिंक्स देखने को मिल जाएंगे, कई सारी वैकेंसी, कई सारे जॉब्स, ये सारी चीज़ें आप देख सकते हो। मगर यहाँ पे आपको UP Scholarship से रिलेटेड अगर आपको अपना scholarship का स्टेटस चेकआउट करना है तो लिंक देखने को मिल जाएगा। सिंपली आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस खुल के आएगा, जहाँ से गाइज आपको अपना scholarship का स्टेटस चेकआउट कर लेना है कि कहीं आपका फॉर्म पेंडिंग में तो नहीं है, कहीं आपका scholarship का फॉर्म रिजेक्ट तो नहीं हो गया, क्योंकि इन सारी चीज़ों को चेकआउट करना बेहद ज़रूरी है। अभी कई जो भी मतलब scholarship का वेबसाइट है वो आउट ऑफ रीच आ रहा है, मगर ऐसे में आप लोगों को परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आपको कई सारे अदर लिंक्स जो हैं वो देखने को मिल जाएंगे। समझ गए? तो आप लोगों को बिल्कुल परेशान नहीं होना है। जो भी इन्फॉर्मेशन होती है आप लोग यहाँ से आके चेकआउट कर सकते हो। और कई सारे स्टूडेंट्स का ये भी कहना है सर हमारा स्टेटस ही ब्लैंक दिखा रहा है। तो भाई ब्लैंक स्टेटस का क्या समाधान है, इसके रिगार्डिंग मैं आपको सारा कुछ समझा दूंगा नेक्स्ट वीडियो में। तो बिल्कुल आप लोगों को परेशान नहीं होना है। समझ गए? चलिए सर, मेरी सिस्टर का यूआईडी प्रॉब्लम, यूआईडी के लिए भाई कॉलेज में बात करो, आधार लिंक है तो परेशान होने की ज़रूरत नहीं। पीएफएमएस रिस्पांस पेंडिंग शो हो रहा है, इसमें भी परेशान नहीं होना है। पीएफएमएस में हम आप चाह के भी कुछ कर नहीं सकते। समझ गए? तो बिल्कुल परेशान नहीं होना है। बाकी का जो भी इन्फॉर्मेशन होती है हम वीडियो के माध्यम से आपको रूबरू कराएंगे। हालांकि फॉर्म जो है वो काफ़ी तेज़ी के साथ वेरीफाई भी किया जा रहा है हज़ारों की संख्या में, तो वहीं सैकड़ों की संख्या में जो फॉर्म है वो रिजेक्ट भी हो रहा है। कमेंट करके आप लोग अपने scholarship के स्टेटस जो है उसकी स्थिति बता सकते हैं। मैं सारे कमेंट्स को रीड कर रहा हूँ। बाकी का आप किस टॉपिक पे वीडियो चाहते हैं इसको भी कमेंट करके बताइएगा। हम जल्दी मिलेंगे किसी नए वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। बस आप लोग वीडियो को लाइक करते हुए इसे दोस्तों में ज़रूर शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि कई बुद्धिमान चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लो भाई, फ़ायदे में रहोगे। जुड़ जाओ हमारे साथ आँख बंद करके। जय हिंद।